जिम में जाद अतर लोग फेट होने के लिए जाते हैं और कुछ बॉडी बनाने के लिए जाते हैं लेकिन वहीं कोछ ऐसे बॉडी विल्डर्स भी होते हैं जो कि ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से जिम में खड़ी लड़कियों को इंप्रेस करने के लिए या उन्हें शू के लिए इतना भारी वेट उठा लेते हैं कि उनके ओवर वेट की वजह से वो अपनी जिम में इंसर्ट करा लेते हैं खुछ इस तरह से और गाइस कुछ ऐसे स्पोर्ट्स प्लेयर्स भी होते हैं जो कि अपने ओवर कॉन्फिडेंस या फिर अपनी ताकत के गुरूर में डूवे रहते हैं और जब वो लोगों के सामने परफॉर्म करने जाते हैं तो उनके चखके चुट जाते हैं तो गाइस आज की इस वीडि करने में कितनी ज़्यादा ताकत लगती है ये तो मुझे आपको बताने की जरूरत ही नहीं है लेकिन क्या हो जब एक ओवर कॉन्फिडेंट प्लेयर वेट लिफ्टिंग करने आ जाए ऐसा ही कुछ हुआ इन जनाफ के साथ जो कि तीन राउंड पार करने के बाद खुद को इतना ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट समझने लगे कि इन्हें लगा कि ये फाइनल राउंड तो अब यूँ ही जीत जाएंगे लेकिन जब बारी आती है फाइनल राउंड की और उस राउंड में जब ये जनाफ वेट लिफ्टिंग करते हैं तो वेट ज़्यादा होने की वज़ा से इनके मुह से उल्टियां हो जाती है जैसा कि आप अभी इस वीडियो में देखी सकते हैं जब भी आपका भी जिम जाते होंगे तो जिम में आपको कभी न कभी एक ऐसा लड़का जरूर मिला होगा जो कि खुद को ये समझता है कि उसको जिम की सारी एक्सराइ कर कुछ इस तरह से सैट कर लेता है और उसके उपर रोड को रख के बेंच प्रेस करने लगता है लेकिन ये भाइस आप दूसरों को सिका रहे थे वट भारी बेट होने के विज़ा से इन ओवर कॉन्फिडेंट जिम ट्रेनर से यही बेट नहीं उठाया जाता है इसी तरह स जिम में बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि नया नया जिम को जॉइन करते हैं और उन्हें कौन सी एक्सराइज को किस तरह से करना है ये भी नहीं पता होता है और फिर वो अपनी तरह से कोई भी एक्सराइज करने लगते हैं कुछ लोग वर्काउट करने के लिए खुद को बहुत ही वड़ा टास्क दे देते हैं और फिर उनके साथ क्या होता है वो आप खुद ही देख लीजिए कुछ बोड़ी बिल्डर्स इतनी ज्यादा ओवर कॉन्फिटर्ट होते हैं कि उन्हें लगता है कि वो stable और unstable दोनों ही weight उठा सकते हैं एजिकी चलते हूं weight उठाने के लिए लड़कियों का इस्तिमाल करते हैं अब जब यह bodybuilders लड़कियों के एक weight की तरह ही उज़ करेंगे तो इसमें कुछ न कुछ तो गणवर होगा ही जिम्में ट्रेड मेल पर दोड़ना सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा आसान काम लगता है और इस पर दोड़ने के लिए लोग लाइन लगा कर भी खड़े हो जाते हैं लेकिन ये ट्रेड मेले एक अंजान ब्यक्ती के लिए कितनी ज्यादा खतर नाग हो सकती है वो आप इस लड़के को देखके समझ लीजिए जो कि ट्रेड मेल के उपर दोड़ने के लिए जाता है लेकिन इसकी स्पीड जाता होने के वज़े से लड़का ट्रेड मेल के उपर से गर जाता है जिम में वेट लिफ्टिंग करना तो एक आम बात होती है लेकिन यहीं आम बात तब बहुत ज्यादा खतरनाक हो जाती है जब ओवर कॉंफिडेंस में आके जिम में कोई बंदा अपनी हद से भी जादा वेट उठाने लगे झाल इसी हाइवेट की वेशे से जब लोग चेस्ट की एक्सराइज करने के लिए जाते हैं तो ये यूज कर रहा है रोड को अपनी जगह पर भी नहीं रख पाते हैं कुछ लोग फन के चलते जिम में इतना बड़ा खत्रा मोल ले लेते हैं कि उस खत्रे से उनकी जान भी जा सकती है जैसे इसी बंदे को देख लीजे जो कि जिम में पड़े टायर को कुछ इस तरह से उठाने की कोशिस करता है लेकिन यही टायर पलटके इसके पीछे ही आ जाता है जिसमें इस बंदे का हाथ फसा रह जाता है अगर जरासी भी इस बंदे से चूक हो जाती तो इससे अपने हाथ से ही हाथ दोना पड़ता अब गैज इसी बंदे को देख लीजे जो कि वेट लिफ्टिंग करने के लिए इस वेट को ऊपर उठाता है लेकिन जैसे ही यह वेट को ऊपर उठाता है वैसे ही इस बेक्ती का बैलेंस बिगड़ जाता है और यह इस रोड को अपनी पीछे की तरफ छोड़ देता है जो कि इसके पीछे लगे काच मेजा टकराती है जिसके वजह से यह पूरा काच टूड़ जाता है बैसे गाइस अगर आप भी जिम जाते हैं तो कि आपके साथ या आपके फ्रेंट के साथ कभी ऐसा फणी मूमेंट हुआ है अगर हुआ है तो भाई मुझे भी नीचे कमेंट करके जरूर बताना तो मिलते हैं एक और नई इंटरस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई